नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कमल ककड़ी गोभी का पुलाव। अब ये दोनों जो सब्ज़ी हैं इनको मिलाकर इतना बढ़िया पुलाव बनता है ना, तो मैंने दो कप बासमती चावल को अच्छे से तीन से चार पानी से वॉश कर लिया है। गैस को ऑन करके कढ़ाई रख दी है, दो चम्मच इसके अंदर तेल डाल दिया है। जैसे ही तेल गर्म हो जाए चौथाई चम्मच राई, चुटकी भर हींग और इस तरह से लंबे कटे हुए मैंने दो प्याज डाल दी है और एक कप मेथी मैंने अच्छे से साफ़ करके पानी से वॉश करके डाल दिए और दो हरी मिर्ची काट कर डाल दी है। इन सभी चीज़ों को अच्छे से भूनना है। साथ ही साथ आधी चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट भी डाल दी है ताकि ये भी साथ साथ में भुन जाए। और इसमें आपको ध्यान रखना है कि प्याज को ज़्यादा लाल होने तक ना भूनें, बस दो मिनट तक भुनें। उसके बाद आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार। फिर भी नमक और मसाले आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। एक मिनट तक मसालों को अच्छे से भुनने के बाद ये चावल डाल देंगे। आप छोटे चावल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है बासमती या बड़े चावल इस्तेमाल करें। अच्छे से एक मिनट तक पहले चावलों को भून लेना है इन सभी के अंदर। उसके बाद देखिए दो कप चावल है तो तीन कप पानी अगर आप कढ़ाई में बना रहे तो पुलाव। बस इसे अब आपको पकने देना है जब तक इसका पानी सूख जाए। तो यहाँ पर जब तक बीच बीच में इसे मिलाते भी रहेंगे। और दूसरी तरफ मैंने ना तेल गरम करने रख दिया था। अच्छे गरम तेल में एक कप गोभी के फूल आपको डाल देने हैं। एक कप भरकर ये गोभी थी, अच्छे से मैंने साफ़ कर लिए थे और इस तरह से टुकड़ों में काट लिया था। इसे हम अच्छे से फ्राई करेंगे, एकदम सुनहरी हो जाए तब तक इसे तलना है। बीच में मैंने दो से तीन हरी मिर्ची काट कर भी डाल दी है ताकि ये भी साथ साथ में अच्छे से फ्राई हो जाए। तो दोनों आप देख सकते हो चुकी है, तो इसे हम निकालेंगे और डायरेक्ट इस पुलाव के अंदर ही डालेंगे। देखिए बस इस तरह से ये इसका पानी भी सूखता जा रहा है और साथ साथ में ये सब्जियां तलकर भी हम इसके अंदर डालते जाएंगे। अगर ये फ्राई करके यानी कि तलकर सब्जियां डालोगे ना तो स्वाद और भी अच्छा आएगा। अब उसी गरम तेल में मैंने एक कप कमल ककड़ी, कमल ककड़ी को मैंने ऊपर का छिलका निकाल कर पानी से अच्छे से वॉश करके इसे थोड़ा सा तिरछा, थोड़ा सा टेढ़ा काटा था। आप गोल टुकड़ों में भी काट सकते हैं। इसे भी अच्छे गरम तेल में एकदम कुरकुरे हो जाए तब तक इसे हमें फ्राई करना है, यानी कि तल लेना है। फिर इसे भी डायरेक्ट हमें ये पुलाव में डाल देना है। और आप देख सकते हैं इसका पानी भी सूख चुका है, बिल्कुल हल्का सा पानी रह गया। तो बस थोड़े से धनिया के पत्ते डाल देंगे एकदम ताज़े ताज़े और इसे ढककर बिल्कुल लो फ्लेम पर, बिल्कुल धीमी आंच पर पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। लगभग यहाँ पर पाँच मिनट हो चुके हैं और आप देखिए बिल्कुल धीमी आंच पर पकाना, एकदम खिला खिला गोभी कमल ककड़ी का पुलाव बनकर तैयार है। आपने कभी सोचा नहीं होगा पर यह बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, हेल्दी भी है, स्वादिष्ट भी है। इसे अचार या दही के साथ आप ले सकते हैं या इसे ऐसे ही खाइए। सच बता रही हूँ आपको खाकर ही मज़ा आ जाएगा। इतना बढ़िया, इतना बढ़िया कॉम्बिनेशन मैंने भी इसे पहली बार बनाया, मुझे भी बहुत पसंद आया। तो आप भी इसे ट्राई करना और यहाँ तक आए ना तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।